नमस्कार, प्रणाम, हर हर महादेव। मैं आप लोग का दोस्त वैद्य मनोज सिंह मौर्य आप लोगों के बीच एक आज अद्भुत पौधा लेकर के आऊँगा, जिसे चमत्कार ही समझें। आज तक बहुत से लोग उसको कचरा समझते आए हैं, लेकिन मैं आज उसका नाम, पत्ता, डंठल, उस पौधे का पंचांग मैं दिखाऊँगा आप लोगों के बीच, और कुछ उसका खासियत है वो भी बताऊँगा। तो जो भी भाई बंधु हमारे इस चैनल पर नए हैं, AYURVEDIC JUNGLE PARICHAIIKA में, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ऑल नोटिफिकेशन को दबा दें, और अच्छा लगे तो अपने दोस्तों मित्रों के पास शेयर भी ज़रूर करें, ताकि दूसरे लोग भी इससे परिचित हो सकें। चलिए मैं आप लोगों को लेकर के चलता हूँ।
तो चलिए दोस्तों मित्रों, मैं इस पाठा से आप लोगों को परिचित कराता हूँ आज। यह सब जगह मिलता है, जंगल झाड़ी, बाग बगीचे। यह एक ऐसा पौधा है कि एक दूसरे के सहारे एक दूसरे पेड़ पर चढ़ता है। इसका परिचय मैं बता दूँ, इसे पाठा संस्कृत में पाठा इसे कहते हैं, हिंदी में पाड़ कहते हैं, बंगला में एतेन एतेकजा, मराठी में पाड़ावल, गुजराती में कालीपीठ, तमिल में अम्पा अम्पट्टा, तेलुगु में पाड़ा तथा इसका लैटिन नाम है SISEMPELAS PAPERA कहते हैं। आपके क्षेत्र में इसे किस किस नामों से इसे जाना और पहचाना जाता है, कृपया कमेंट बॉक्स में अवश्य कमेंट करके हमें बताएं। पाठा की बेल होती है जो वृक्षों पर चढ़ती और फैलती है। पत्ते हृदय के आकार के एक से चार इंच लंबे तथा एक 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 इंच चौड़े होते हैं। फूल पीलापन लिए सफ़ेद रंग के होते हैं। फल मटर के समान तथा नारंगी रंग के होते हैं। इसकी दूसरी जाति राजा पाठा कहलाती है। यह पंजाब से लेकर दक्षिण भारत तक पाया जाता है, लंका में भी मिलता है। तो।
इसकी जड़ में सिसेम्पेलिन नामक तत्व आधा प्रतिशत मिलता है। तो इसका गुण और उपयोग, यह स्वाद में कड़वा, लघु, तीक्ष्ण, उष्ण तथा कफ वात शामक है। यह रक्त शोधक, शोथहर, दीपक, स्त्री दुग्ध शोधक, मूत्रजनक, चर्मरोगहर, दाह प्रशामक, विषघ्न तथा बलवर्धक है। तो दोस्तों मित्रों, जो भी भाई बंधु हमारे इस चैनल पर AYURVEDIC JUNGLE PARICHAIIKA व आयुर्वेदिक जड़ी बूटी पर सबसे पहले हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, कृपया स्किप न करें और अंत तक वीडियो जरूर देखें। तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट अवश्य करें, शेयर करना न भूलें। तो चलिए मैं इसका औषधीय प्रयोग आप लोगों को बता दूं। मूत्रेंद्रिय की श्लेष्मा पर इसकी संग्राहक, शामक और बलकारक प्रक्रिया होती है। एक दो मासा पाठा मूल के काढ़े के मुलेठी दो मासा और गिलोय तीन मासा मिलाकर लेने से बस्ती शोथ मूत्रकृच्छ पर बहुत लाभ होता है। बवासीर, पाठा मूल को सोंठ के साथ देने से बवासीर नष्ट होती है। मट्ठे के साथ देने से पेट में वायु नहीं भरती है, इससे वायु का अनुमोल अनुलोमन हो जाता है। अतिसार, पाठा के पत्तों को दही के साथ देने से अतिसार नष्ट हो जाता है। उदर के भीतर फोड़े होने पर पाठा की जड़ शहद के साथ दें और ऊपर से चावल का धोवन पिलाने से बहुत जल्दी आराम मिलता है। पाठा का उपयोग गर्भपात की समस्या को दूर करता है। एक दो ग्राम पाठा के पत्तों को दूध में पीसकर पीने से असमय होने वाले गर्भपात में लाभ होता है। पाठा त्रिकुट तथा कुटज की छाल काढ़ा बनाकर लें। इससे 10-20 मिली आ मात्रा में पीने से मासिक धर्म से संबंधित सभी रोगों में लाभ होता है। तो चलिए दोस्तों मित्रों, मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को इस पाठा की जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। तो चलिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब, शेयर, लाइक, कमेंट अवश्य करें और अपने दोस्तों मित्रों के साथ शेयर भी करें। तो इसे आपके क्षेत्र में किस किस नामों से जाना और पहचाना जाता है, कृपया कमेंट बॉक्स में हमें अवश्य कमेंट करके बताएं। तो चलिए फिर कल मिलते हैं एक नई और एक रोचक जानकारी के साथ। तो धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।